Guys, ये वाला फुल लुक है इसका। मैं आपको इसको वर्टिकली बताती हूँ। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बहुत ही प्यारा और मेरा फेवरेट ड्रेस है ये। और इसकी जो स्लीव्स है, अम्ब्रेला स्लीव्स है। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel Fashionjourney. उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में सेफ़ और ठीक ठाक होंगे। तो गाइस, ये हमारी आज की फ़र्स्ट ड्रेस है जो मैं आपसे शेयर करूंगी, जो बहुत ही प्यारी ड्रेस है। बैक साइड इसका प्लेन है, लेकिन उससे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो गाइस, यहाँ पे मैंने ड्रेस को बिछा दी है, ये फुल लुक है। मैं आपको इसका डिटेल्ड वीडियो बताऊंगी कि ये किस तरह से है। यहाँ पे तीन टाइप्स का फैब्रिक इस्तेमाल हुआ है, आप देख सकते हैं प्रिंटेड फैब्रिक, और ये जो ब्लू कलर का जो है थोड़ा थिक फैब्रिक है, और लेकिन इस पर गोल्डन थोड़ा थोड़ा शिमर है, और ये शिमर फैब्रिक है जो पतला सा है। और यहाँ पे दो टाइप की लेसेस मैंने यूज़ की है। और यहाँ पर राइट और लेफ़्ट फैब्रिक सेंटर पे जॉइंट है और एक टॉप लेस दी गई है सेंटर की तरफ। और प्रिंटेड फैब्रिक के नीचे मैंने लाइनिंग नहीं लिया हुआ है, और लेफ़्ट फैब्रिक जो ब्लू कलर का है उस पर लाइनिंग ली गई है। और गाइस, शिमर फैब्रिक जो है सेंटर से लगभग छः इंच साइड की तरफ, जो कि लेफ़्ट साइड की तरफ अटैच है। सिर्फ ऊपर से हम लोगों ने टॉप स्टिच देके उसको अटैच किया है, लेकिन सेंटर पे इसको इस तरह से जॉइंट किया गया है। और शिमर फैब्रिक के नीचे जो लाइनिंग है वो मैंने गोल्डन कलर की लाइनिंग इस्तेमाल की है। और बैक साइड इसका फुल प्लेन है। आप इसको बॉडी कट अम्ब्रेला भी कर सकते हैं।
देख सकते हैं आप जो गोल्डन कलर की जो लेयर थी वो थ्री फोर्थ तक है।
तो ये अंदर का लुक है ये गाइस, आप देख सकते हो। ये जो लाइनिंग है गोल्डन कलर की, ये शिमर की लाइनिंग है और इस तरह से इसको अटैच किया गया है
गोल्डन कलर की लेयर यहाँ पे थ्री फोर्थ तक है।
और
इसको इस तरह से अटैच किया गया है।
टॉप स्टिच से इसको बिठा दिया गया है। यहाँ पे मैंने टॉप स्टिच लगवाया है।
स्टॉप करूँ?
बहुत प्यारा हाई लो लुक है। इस तरह आपको यहाँ पे राउंड शेप है और इस तरफ जो है यहाँ से स्ट्रेट शेप।
तो आप बॉटम देख सकते हो, शिमर का जो बॉटम है राउंड है और जो ब्लू कलर का बॉटम है स्ट्रेट है।
इसकी दुपट्टा है।
दुपट्टे के बॉर्डर्स पे प्रिंटेड फैब्रिक की लेस लगाई है और ये जो है स्टोन्स, स्टोन्स नहीं है, ये जो है तारे स्टार्स के जैसा है ये, तो ये तीन तीन लगा दिया है बहुत ही प्यारी लुक देने के लिए।
टॉप के फैब्रिक में से इसे पट्टी तो एक जगह पे तीन तीन हम लोगों ने।
तो ये इसका ये फुल लुक है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसके जो मैंने स्लीव्स बनाए हैं ये फुल अम्ब्रेला स्लीव्स है और शिमर से बनाया गया है।
आपको ये गाउन कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पसंद आ गई है तो लाइक ज़रूर करें। तो नेक्स्ट जो गाउन होगी बहुत ही प्यारी गाउन है ये। जो है इसका एक साइड जो है जैकेट है, बैक और फ्रंट पे एक साइड पे इस तरह से जैकेट लिया गया है, या बोल सकते हैं आप इसको लेयर बोल सकते हैं। ये फुल प्रिंटेड फैब्रिक है, स्ट्रेचेबल और थोड़ा सा शिमर है। और जो जैकेट बनाई गई है एम्ब्रॉयडर्ड लेस फैब्रिक है। ये छः बटन्स यहाँ पे लगाए हैं हम लोगों ने। इस बटन की ट्यूटोरियल मैंने दी थी, आपको ऊपर लिंक दूंगी, अगर आपको चेक करना है तो आप चेक कर सकते हो। और फुल लेस फैब्रिक पे बीच कलर का जो है हम लोगों ने फ्लावर्स लगा दिए हैं और स्लीव्स इस तरह से है गाइस। और बॉर्डर पे लटकन वाली लेस लगा दी है और ये जो इस पर कॉन्ट्रास्ट कलर की बीड्स लगवाई है। इसी तरह जैकेट की जो साइड्स पे भी बीड्स लगाई हुई है। और इसकी ये कॉन्ट्रास्ट कलर का दुपट्टा है और यहाँ पे जैकेट का जो फ्लावर्स निकलता है उन एप्लिक्स को अलग करके आप इस तरह से लगा के इसका लुक और बढ़ा सकते हैं। तो इसको मैंने अलग करवाया है और इस पर अटैच किया है और सेंटर पे पर्ल्स दिया है और इवन ब्लू कलर के स्टोन्स भी लगवाए हुए हैं। तो यहाँ पे एक बंच है फ्लावर्स का जो साइड में आएगा और ये आपके पहनने के बाद इस तरह सर पे आएगा एक बंच जो सेंटर पे होगा और एक और बंच दूसरे साइड पे होगा। तो आप इस तरह से देख के एडजस्ट कर सकते हैं आपके, आपको किस तरफ ये बंचेस आने हुए हैं। तो गाइस नेक्स्ट थर्ड डिज़ाइन है ये, ये भी बहुत प्यारी और सिंपल सी गाउन है, बॉडी कट है और यहाँ पे सेंटर पे हम लोगों ने लेस दी हुई है बॉडी पे। और ये अंदर का जो फैब्रिक है स्ट्रेचेबल शिमर है और ऊपर का लेस फैब्रिक है। सामने जो है इसके स्लिट है, फुल अम्ब्रेला है, अंदर का फैब्रिक भी अम्ब्रेला है, ऊपर का फैब्रिक भी अम्ब्रेला कट है। और इसके लिए जो आपको तीन से साढ़े तीन मीटर का फैब्रिक लगता है, दोनों टोटल सिक्स मीटर फैब्रिक यूज़ करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बटन्स लगवाए हैं और फ्लावर्स के दरमियान पे बटन्स और साइड्स पे फ्लावर्स के दरमियान पे स्टोन्स लगवाए हैं। जहाँ पे भी आपको दिखता है वहाँ पे हम लोगों ने स्टोन्स लगा के थोड़ा सा इसका लुक Elegant कर दिया है।
और इसकी जो दुपट्टा है ये बहुत ही प्यारी दुपट्टा है, बहुत ही प्यारी बनी हुई है। इसको बॉर्डर्स पे लेस लगाया है और फ्लावर्स के जो सेंटर पे सिल्वर कलर के स्टोन्स लगा दिए हैं और उसी लेस के फ्लावर्स कट करके पूरी दुपट्टे पे इस तरह से बंच क्रिएट किया है, ट्रिपल वाला बंच, और दूर दूर सिल्वर वाले स्टोन्स लगा दिए हैं। तो इसका वर्टिकल लुक आप देख लीजिए। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इसके स्लीव्स भी बेल है, आजकल फैशन में है, हर कोई बेल स्लीव्स बनाता है, सिंपल स्लीव्स तो कोई नहीं बनाता गाइस। नेक्स्ट जो डिज़ाइन होगा, मैंने मेरे fancy and elegant gowns 2020 जो कि Part 1 कुछ दिनों पहले मैंने अपलोड किया था, तो उसमें मैंने ये सेम डिज़ाइन बताया है ब्लैक कलर की गाउन। तो अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इसका लिंक मैं ऊपर दूंगी, आप ज़रूर चेक करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसको दूंगी, आप ज़रूर इसे क्लिक करके देखिए। बहुत सारे डिज़ाइंस मैंने बताए हैं उस वीडियो में। तो यहाँ पे ग्रे कलर की गाउन है, तो ये स्ट्रेच फैब्रिक है, बॉडी कट अम्ब्रेला है अंदर का जो फैब्रिक, और ऊपर का मैंने लेस फैब्रिक इस्तेमाल किया हुआ है। ये दोनों फैब्रिक बहुत ही प्यारे फैब्रिक्स है। और इसका जो कट है प्रिंसेस कट है, जो कि आर्मपिट से थोड़ा एक इंच नीचे से लिया गया है और यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट कलर की लेस अटैच की है। और इसकी जो स्लीव्स है बेल स्लीव्स है, लेकिन यहाँ पे शेप जो होता है ये इस तरह से शेप है। अगर आप इसको खोलेंगे तो ये लीव जैसा शेप है गाइस। अगर आपको इस स्लीव्स का स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, बहुत प्यारा लगता है ये पहनने के बाद। तो अगर आप प्रिंसेस कट जो है यहाँ से नहीं लेना है तो आप आर्मपिट सॉरी आर्म होल के तरफ से भी ले सकते हैं, लेकिन मैं हमने यहाँ पे आर्मपिट से 1 इंच नीचे से इसको लिया है। और ये जो है कॉन्ट्रास्ट कलर की दुपट्टा है, चारों तरफ हम लोगों ने लेस लगाई है, स्टोन्स भी लगा दिए हैं। गाइस यहाँ पे जो फैब्रिक इस्तेमाल हुआ है थ्री एंड हाफ मीटर जो अंदर का फैब्रिक है, और जो लेस फैब्रिक इस्तेमाल किया है 2 मीटर रून पन्ने वाला। अगर आपको बारीक पन्ने वाला है तो आपको 3 मीटर ही इस्तेमाल करने हैं। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आ गया है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। गाइस अगर आप मेरा ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करें और नोटिफिकेशन का जो आएगा वहाँ पे पर्सनलाइज्ड बेल आइकन क्लिक कर लें आप। और इस वीडियो को ज़रूर अपने फ्रेंड्स फैमिली कॉन्टैक्ट्स को शेयर करें ताकि इससे मुझे सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स मिलने में मदद मिल जाए। गाइस नेक्स्ट जो हमारा डिज़ाइन है ओवरकोट वाला डिज़ाइन है, ये इनर है जो कि बॉडी कट अम्ब्रेला कट है। इसके लिए मैंने रून पन्ने वाला 3 मीटर का फैब्रिक इस्तेमाल किया है।
ओवर कोट है। यहाँ पे मैंने सिंपल सी लेस यूज़ की है क्योंकि ये फैब्रिक गॉडी सा है गाइस। और यहाँ पे मैंने लूप्स लगवाए हुए हैं साइड्स में, आप देख सकते हो ये लूप्स है और इस इन लूप्स पे मैंने रेडीमेड डोरी यूज़ किए हैं। तो total nearly ten to twelve loops आप लगा सकते हैं और ये डोरी के जो एंड्स पे इसी फैब्रिक का लटकन दिया हुआ है। तो इसके स्लीव्स जो है फुल स्लीव्स है और अम्ब्रेला, हाफ अम्ब्रेला है, ये अम्ब्रेला बेल किया हुआ है। गाइस इसी जो फैब्रिक में रिमेन था, जो बचा हुआ फैब्रिक था, इसे मैंने अपनी बेटी के लिए भी ओवरकोट बनाया था और उसके लिए चाइनीज़ कॉलर बनाया था और उसका ट्यूटोरियल मैंने अपलोड किया है। उसका लिंक मैं ऊपर दूंगी। अगर आपको चाइनीज़ कॉलर का ट्यूटोरियल जो कि इजी तरीके से चाहिए तो आप इसे क्लिक करके ज़रूर देखें। और इसके दुपट्टे पे भी मैंने चारों तरफ से सेम लेस लगाई है और बहुत छोटे से स्टोन्स जो कि आयरन करके फिक्स किए हुए हैं। तो अगर आप इसका वर्टिकल लुक देखना चाहते हैं तो मैं इसको वर्टिकली आपको दिखाती हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको इस तरह की गाउन बनानी है तो। आम, लेकिन आजकल उतना फैशन में नहीं है ओवर कोट वाला, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस आए हुए हैं गाइस। नेक्स्ट जो गाउन मैं आपको बताऊंगी बहुत प्यारी लगती है मुझे कलर कॉम्बिनेशन और इसका जो सेंटर वाला फ्लावरी फैब्रिक और उसके ऊपर जो है गोल्डन कलर के जो शिमर शिमर टाइप है, बहुत प्यारा लगता है। और साइड का जो फैब्रिक है पिंकिश कलर में, वो भी शिमर फैब्रिक है। गाइस ये प्रिंसेस कट है दोनों साइड से। बहुत सिंपल सी गाउन है, इसमें आपको एक्सप्लेन करने वाला कोई नहीं, कुछ नहीं है। और यहाँ के जो स्लीव्स हम लोगों ने बहुत लंबे स्लीव्स है जो हमारे हाथ से भी लंबे हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये ओपन है क्योंकि हमारे हाथ से भी लंबे आ जाते हैं, इसलिए यहाँ पे ओपन रखवाया है। बहुत ही प्यारी स्लीव्स है, अगर आप बनाना चाहें तो आप इसको अपनी गाउन पे बना सकते हो। और इसका फ्लेयर आप देख सकते हो। और इसकी जो दुपट्टा भी है सिंपल है, अगर छोटी सी कोई पार्टी है, गेट टुगेदर है, आप ये गाउन पहन सकते हैं। नेक्स्ट जो गाउन है ये भी बहुत प्यारी गाउन है, इसका फैब्रिक भी बहुत प्यारा है, नेट वाला फैब्रिक है और अंदर क्रेप इनर है और इसके स्लीव्स मैंने बहुत ही सिंपल रखे हुए हैं। गाइस ये गाउन का आप बॉर्डर देख सकते हो, फ्लावरी बहुत Elegant प्यारा सा बॉर्डर है। इस तरह से बॉर्डरी जब फैब्रिक आता है तो आप इस तरह ए लाइन बना के ओवर कोट, छोटा सा ओवर कोट दे सकते हो। ये वेस्ट कोट है, हाई लो लुक वाला, बहुत ही Elegant लुक देता है इस तरह का कोट अगर आप गाउन पे बनाएंगे तो। तो यहाँ पे स्लीव्स के बॉर्डर पे और कोट के जो बॉर्डर पे हाई लो पे हम लोगों ने ये स्टोन्स वाली लेस लगाई हुई है इसका लुक और बढ़ाने के लिए। और इसका आप लेंथ लेंगे तो पीछे से आप नियरली 19 इंच ले सकते हैं और सामने की तरफ आप 4 इंच छोटा हाई लो लुक देने के लिए।
तो मैं इसका आपको वर्टिकल लुक बताती हूँ, आप इसे देख लें और अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ज़रूर इसका स्क्रीनशॉट लें। इंशाल्लाह एक और लास्ट डिज़ाइन बचा हुआ है जो कि मैं आपसे अभी शेयर करूँगी। गाइज़ अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ गए तो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको इस तरह के डिज़ाइंस मैं और शेयर करूं। आपके कमेंट से मुझे समझ में आएगा कि आप किस तरह के वीडियोस देखना पसंद करते हैं। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं अपना एक इफ्तार व्लॉग आपसे शेयर करूंगी, तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे दोनों फैब्रिक जो कि नेवी ब्लू कलर और ये जो पेल येलो कलर का जो फैब्रिक है, ये दोनों नेट फैब्रिक है। तो ये कॉन्ट्रास्ट लिया गया है, यहाँ पर बॉडी कट है, तो अंदर का जो फैब्रिक है ऊपर का दोनों बॉडी कट है यहाँ पे, और आ, अंदर राउंड नेक है, नेक पे स्लीव्स पे लेस लगाई हुई है और बॉडी पे भी इस तरह से लेस लगाई है। और अंदर की तरफ जो लाइनिंग है वो जो पेल येलो कलर का लाइनिंग है, आप डिज़ाइन देख सकते हो। अंदर का ए लाइन कट है, आप अम्ब्रेला कट भी ले सकते हो। और ऊपर से इस तरह हाई लो लुक दिया है और बोल सकते हो आप एसिमेट्रिकल लुक दिया हुआ है। गाइस ये हमारा लास्ट डिज़ाइन है और यहाँ तक मेरा वीडियो आप देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप मेरे साथ बने रहे इंशाल्लाह मेरे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगी। और मेरे वीडियोस आप अपने friends, family contacts, at least five members को या फाइव कॉन्टैक्ट्स को आप ज़रूर इसे शेयर करें, ताकि मुझे सब्सक्राइबर्स या एक्टिव व्यूवर्स जो कि स्टिचिंग में इंटरेस्टेड हो मिलने में मुझे मदद मिले। बहुत सारे वीडियोस है गाइस मेरे चैनल पे, आप उसे देख सकते हो। एंड स्क्रीन पे आपको चार वीडियोस मिलेगी और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी बहुत सारे वीडियोस है, आप इसे चेक कर सकते हो। यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सी यू नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।